नमस्कार दोस्तों, Gardening Pleasures चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस पर काफ़ी ज़्यादा सर्दी और कोहरा की वजह से हमारे कई परमानेंट प्लांट ख़राब हो गए हैं। फरवरी शुरू हो चुकी है और अब समय आ गया है हमें इन प्लांट्स को ठीक करने का। आज मैं मोगरा के प्लांट पर काम करने वाली हूँ। मोगरा,बेला या जैस्मिन फैमिली से जितने भी प्लांट्स हैं सभी की केयर सेम होगी। ये मोगरा और बेला के दोनों ही प्लांट तीन साल पुराने हैं। लास्ट ईयर आपने देखे होंगे इन दोनों ही प्लांट्स में कितने सारे फूल खिले थे। सबसे पहला काम है प्लांट्स की हार्ड प्रूनिंग कर देंगे। मोगरा की हार्ड प्रूनिंग के लिए ये बिल्कुल सही टाइम है। मार्च अप्रैल के बाद जो भी हमारे सीजनल प्लांट हैं लगभग इन सभी में फ्लावरिंग बंद हो जाएगी और जो परमानेंट प्लांट हैं मोगरा,बेला, चंपा, गुड़हल, लिली, चांदनी, ये जो सारे परमानेंट प्लांट है इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन फूल आने से पहले इन प्लांट्स में हमें कुछ ज़रूरी काम कर लेने हैं ताकि पहले प्लांट्स स्वस्थ और हेल्दी हो जाएं। कटिंग के बाद दूसरा काम है मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई करना। गुड़ाई करने के बाद दो तीन इंच मिट्टी को बाहर निकाल लेंगे। मैंने इन प्लांट्स को पिछले साल रिपोर्ट किया था तो अभी इसे रिपोर्टिंग की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास पुराने प्लांट हैं और दो तीन साल से आपने रिपोर्ट नहीं किया है तो चेक कर लें। अगर प्लांट को रिपोर्टिंग की ज़रूरत है तो इस समय आप रिपोर्टिंग ज़रूर कर लें, वरना क्या होता है जब रूट्स बहुत ज़्यादा अंदर फैल जाती हैं तो जो भी हम पोषण प्लांट को देते हैं वो नीचे की जड़ों तक नहीं पहुंच पाता है। और गर्मियों में जब प्लांट को पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है तो पानी भी आधे पॉट तक ही रुक जाता है। तो रिपोर्टिंग करते समय आप चेक कर लें, जड़ें बहुत ज़्यादा बन गई हैं तो आप रूट प्रूनिंग भी कर सकते हैं। ये मिट्टी आप देख रहे हैं कितनी सॉफ्ट है, ऐसे ही मिट्टी हमें प्लांट्स के लिए चाहिए होती है। गमले में लगे हुए प्लांट तभी अच्छे से ग्रोथ करते हैं। अगर आप नया प्लांट लगा रहे हैं तो केवल चालीस परसेंट नॉर्मल मिट्टी रखें, तीस परसेंट गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट, बाकी तीस परसेंट में सैंड और कोकोपीट आप मिक्स कर लें। मिट्टी बाहर निकालते समय ये ध्यान रखें कि सेंटर पर जो रूट बॉल है उतना हिस्सा छोड़ दें। ये देखिए किनारे से मैंने दो इंच से ज़्यादा गहराई से मिट्टी निकाल ली है। और अब अगला तीसरा काम है फर्टिलाइज़र देने का। फर्टिलाइज़र में इस समय हम चार चीज़ें देंगे। दस इंच के दो गमलों के हिसाब से ये फर्टिलाइज़र तैयार कर रहे हैं। एक चम्मच डीएपी के दाने लिए हैं, एक चम्मच बायो पोटास, दो चम्मच चाय की सूखी हुई पत्ती, एक चम्मच एनपीके। इन चारों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके रख लेते हैं। और इसके बाद फंगस से बचाने के लिए हम ये ले रहे हैं साफ फंगिसाइड। इसे हम पॉट में चारों तरफ से किनारे किनारे से डालेंगे। इस तरीके से एक एक चम्मच दोनों पॉट में डाल देते हैं। अब ये जो चीज़ें हमने मिक्स करके रखी थी इनको भी हम दोनों पॉट में इस तरीके से डाल देंगे।
सर्दियों में जब ये प्लांट डॉर्मेंसी में थे, दिसंबर जनवरी इन दो महीनों में इन्हें कोई खाद नहीं दी थी। इस समय हमें अच्छे से पोषण देंगे तो इनकी बहुत अच्छी ग्रोथ होगी और जब प्लांट स्वस्थ होंगे, अच्छी ग्रोथ होगी, तभी ये भर भर के फूल दे पाएंगे, वरना सीजन आने पर इसमें फूल तो आने लगेंगे लेकिन बहुत कम फूल आएंगे। इसके अलावा ये ली है मैंने लीफ कंपोस्ट, जो मैंने घर पर ही तैयार की थी। लीफ कंपोस्ट में भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनकी प्लांट को ज़रूरत होती है। लीफ कंपोस्ट को घर पर कैसे बनाना है ताकि ये जल्दी तैयार हो जाए, इसका भी वीडियो मैंने अपलोड किया है। इसके साथ ही तीन चार मुट्ठी हम डालेंगे यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट। ये तो हमारी बेसिक चीज़ें हैं जो पंद्रह बीस दिन में प्लांट को देते रहते हैं। इसकी जगह आप गोबर की खाद भी दे सकते हैं। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, ये तीनों चीज़ें इस समय हम प्लांट को दे देंगे। इसके बाद पंद्रह बीस दिन तक हमें इसमें पानी के अलावा कुछ भी नहीं देना है। अब खाद देने के बाद जो मिट्टी हमने बाहर निकाली थी इससे इस तरह से एक लेयर इस मिट्टी की लगा देंगे। मिट्टी डालना इसलिए ज़रूरी है ताकि जो भी खाद हमने इसमें दी है वो सीधा धूप के संपर्क में ना आए। अब भरपूर पानी देकर फुल सनलाइट में रख देंगे। पानी इस समय हमें इतना देना है कि पॉट की तली तक पहुंच जाए। इसके बाद पानी तभी दें जब ऊपर से एक दो इंच मिट्टी सूख जाए। और हाँ, कटिंग के बाद ये काम भी जरूरी है कि कटिंग पोर्शन को फंगिसाइड या हल्दी पाउडर से इस तरह से कवर कर दें। इसके अलावा ब्रांच पर कहीं भी आपको थोड़ा सा भी फंगस दिख रहा है तो वहाँ पर भी फंगिसाइड का घोल बनाकर इस तरह से लगा दें। आगे का अपडेट आपको जल्दी ही मिलेगा। Thank you.